राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज चौहत्तर हस्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया। राष्ट्रपति भवन में आयोजित समारोह में तीन श्रेणियों पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री के रूप में ये पुरस्कार प्रदान किए गए। इस साल 128 पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई थी। पहला समारोह 21 मार्च को आयोजित किया गया था, जिसमें चौवन हस्तियों को पुरस्कार प्रदान किए गए थे। इस साल चार पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 107 पद्मश्री पुरस्कारों की घोषणा की गई है। आज आयोजित समारोह में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह मरणोपरांत तथा शास्त्रीय गायिका प्रभा आत्रे को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इसके अलावा विक्टर बैनर्जी तथा कोवैक्सीन टीके की निर्माता कंपनी बायोटेक के कृष्णमूर्ति एल्ला और सुचित्रा कृष्ण एल्ला को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। इसी तरह टोक्यो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा, गायिका सुलोचना चौहान, गायक सोनू निगम आदि को भी पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया।